हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका फिर से एक नए वीडियो पर। आइए देखते हैं vargmul निकालना एकदम आसान तरीके से, bhag vidhi से बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए देखेंगे कि vargmul kaise nikala jata hai. तो सभी बच्चे जो कि vargmul निकालना नहीं जानते हैं, इट भी इस वीडियो को पूरा शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको vargmul निकालना आ जाए। इसी वीडियो के माध्यम से आपको पूरा का पूरा vargmul निकालना एकदम आसान तरीके से आ जाएगा। तो आइए देखते हैं कैसे निकालेंगे। कहीं पर भी कोई त्रुटि होगा जरूर कमेंट करके बताइएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा वीडियो। देखिए सबसे पहले हमको vargmul निकालने से पहले ना पेयरिंग बनाना रहता है इस साइड से। अभी दशमलव वाला नहीं देख रहे हैं, बिना दशमलव वाला हम लोग vargmul निकालेंगे। तो हमको लेफ्ट राइट हैंड साइड से इसको क्या करना है कि पेयर बनाना है। तो इधर से हम पेयर बनाएंगे, दो का पेयर बन गया, फिर दो का पेयर बन गया। अब देखिए ये जो दो का पेयर बना है ना सत्रह है। ऐसा टेबल पढ़िए ना जिसमें क्या हो कि मतलब आप अगर मैं जैसे मान लीजिए कि ये है टेबल, ठीक है, तो एक का टेबल पढ़ेंगे एक बार, दो का टेबल पढ़ेंगे दो बार, तीन का तीन बार, चार का चार बार, पाँच का पाँच बार। तो ऐसा टेबल पढ़िए जिसमें सत्रह आ जाए। तो चार का टेबल चार बार पढ़ेंगे तो सोलह आएगा, आप पाँच का टेबल पाँच बार पढ़ेंगे तो पच्चीस आएगा। तो आपको चार चौको सोलह यही रखना है, इससे कम आना चाहिए, ज़्यादा नहीं। तो चार यहाँ पे भी लिखेंगे चार, सिंपली ऐसे कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर भी लिख लीजिए चार। अब एक लाइन खींचिए इस तरह से, यहाँ पर चार चौको सोलह ऐसे लिख लीजिए, सोलह आ गया। अब देखिए अब क्या करना है आपको, सात में से माइनस कर दीजिए छः, तो एक आएगा, ये एक से एक क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। इन दोनों को प्लस करके लिख लीजिए, चार और चार यहाँ पे लिख लिया जाता है, आठ आ गया आपका। आगे वाला दोनों नंबर हम उतार लेंगे, तो छः उतार लिया हमने और ये चार उतार लिया। कुछ नहीं करना है, बस सिंपली ऐसे कर लेना है। देखिए आपको एक नंबर यहाँ पे छोड़ देना है, जैसे कि यहाँ पे ये वाला नंबर छुपा लेना है इसको, तो यहाँ पे भी कोई नंबर एक होगा तो इसको। अब आठ का टेबल पढ़िए कि सोलह आ जाए, तो आठ दूनी सोलह दो बार में अगर मैं पढ़िए या तो सोलह आ जाए या उससे कम आए, तो आठ दूनी सोलह दो बार में आ जा रहा है तो उसके इक्वल आ जाए तो ठीक है, नहीं तो कम ही रखना चाहिए। तो आठ दूनी सोलह, यहाँ पे भी लिखिए दो, और इस दो से मल्टीप्लाई करके यहाँ पे सीधे सीधे इस दो से यहाँ पे मल्टीप्लाई करके लिख लीजिए, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह। तो देखिए आपका क्या आ गया, ये पूरा का पूरा कट गया ना, तो कैंसिल आउट हो गया। तो अब इसको हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिख लीजिए सत्रह चौंसठ का रूट कितना आया है, यानी कि vargmul कितना आया है, तो ये आया है बयालीस। तो यही आपका आंसर है। क्वेश्चन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। आइए देखते हैं ये वाला क्वेश्चन। इसमें देखिए सेम वही प्रोसेस करना है, इधर से एक दो डिजिट का पेयर बनाना है, फिर इधर से दो डिजिट का पेयर बनाना है, ऐसे कर लेना है। अब ऐसा टेबल पढ़िए, उतनी ही बार पढ़ना है, लेकिन चालीस से कम आए तो ध्यान दीजिए यहाँ पे टेबल है, एक एक अन्य एक, दो दूनी चार, तीन तिरी के नौ, चार चौको सोलह, पाँच पच्चीस पच्चीस, छः छः के छत्तीस, सात सत्ते उनचास। हमको चालीस लाना था ना, ये उनचास तो ज़्यादा आ जा रहा है, यानी कि उनचास ज़्यादा आ रहा है, तो हमको कौन सा लेना है यहाँ में, छत्तीस वाला लेना है, छः छः के छत्तीस वाला, तो छः वाला ले लेंगे, यानी कि यहाँ पे हमको लिखना है छः, सिक्स लिखना है, तो यहाँ पे भी लिखेंगे सिक्स, सिंपली यही तो करना रहता है, और यहाँ पे भी सिक्स लिख लीजिए। अब आपको क्या करना है, इसका मल्टीप्लाई करके लिख लेना है, छः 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 के छत्तीस, यानी सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, कुछ नहीं, ऐसे लिख लीजिए। अब आपको क्या करना है, माइनस करना है, कैरी देगा दस होगा, दस में से छः माइनस करेंगे तो आ जाएगा चार, कैंसिल आउट कर दीजिए। इन दोनों को पहले यहाँ पे उतार लीजिए, नौ छः, अब इन दोनों को ना प्लस करके यहाँ पे लिख लीजिए, छः छः, इसके नीचे नहीं लिखना है, यहाँ पे जगह छोड़ना है, यहाँ पे लिखना है बारह। अब आपको क्या करना है ना, यहाँ पे एक नंबर छोड़ देना है, एक नंबर, तो यहाँ पे भी एक कोई नंबर होगा तो दोनों नंबर को छोड़ दीजिए। तो अब बारह के लिए बारह का टेबल ऐसा पढ़िए कि उनचास आ जाए या उससे कम आए, तो बारह के बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह तेईस छत्तीस, बारह चौको अड़तालीस, बारह पच्चीस साठ, यानी कि बारह चौको अड़तालीस चार बार में, तो यहाँ पे लिखिए चार, यहाँ पे भी लिख लीजिए चार, और इसके नीचे भी लिखिए चार, और इसको मल्टीप्लाई करके बस इसके नीचे यहाँ पे लिख लीजिए चार चौको सोलह और चार दूनी आठ और एक हासिल बचा नौ और चार एक अन्य चार। देखिए पूरा का पूरा कट गया ना, तो इस तरह से ये सिंपली कट जा रहा है। अब देखिए इसका vargmul कितना आ गया, तो चालीस छियानवे का रूट निकालेंगे तो कितना आ गया ये, तो ये आया है आपका चौंसठ। देखिए दोस्तों इन दोनों नंबरों का कैसे vargmul निकालेंगे एकदम आसान तरीके से bhag vidhi से, तो आइए देखते हैं। देखिए उनसठ उनतीस है, तो हमको सबसे पहले क्या करना है कि ये राइट हैंड साइड से इसका पेयरिंग बना लेना है। तो हमने इधर से पेयरिंग बना लिया, दो का पेयर ये, दो का पेयर ये, पेयर बन गया, चार अंक है, दो दो का पेयर बन गया। अब उनसठ पहला ये शुरू वाला नंबर उनसठ दिख रहा है, तो दो ठो नंबर उनसठ दिख रहा है, तो ऐसा टेबल पढ़िए कि उतनी ही बार पढ़िए उनसठ से कम आए या उनसठ के बराबर आए। तो अब देखिए टेबल यहाँ पे है आपका, तो कितना आएगा उनसठ, यानी कि सात सते उनचास, आठ अठैया चौंसठ, ये चौंसठ ज़्यादा हो जा रहा है ना, तो सात सते उनचास पढ़ेंगे हम, यानी कि जो नंबर का टेबल पढ़ते हैं उतनी ही बार पढ़ते हैं, तो सात सते उनचास, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे सात, ऐसे लिख लिया हमने। अब हमको क्या करना है, तो यहाँ पे लिखेंगे उनचास, सिंपली ऐसे एकदम आसान तरीके से समझिए इसको। अब देखिए नौ में से नौ जाएगा कितना आएगा जीरो, पाँच में से चार जाएगा कितना आएगा एक, और यहाँ पे सात और सात को जोड़ करके लिख लीजिए, सात और सात चौदह होगा, और यहाँ पे दो नौ को यहाँ इसके सामने उतार लीजिए, बस आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली ऐसे कर लेना है। अब आपको ना देखना है एक अंक यहाँ पे छोड़िए तो एक अंक यहाँ पे छोड़िए। अब आपको ना चौदह का टेबल पढ़ना है जिससे कि एक सौ दो आए या इससे कम आए, तो चौदह पच्चीस सत्तर, चौदह छक्के चौरासी, चौदह सत्ते अंठानवे, चौदह सते अंठानवे और चौदह अट्ठे एक सौ बारह होता है, तो चौदह अट्ठे एक सौ बारह तो लेंगे नहीं, एक सौ दो से अधिक हो जा रहा है, तो चौदह अठानवे, तो चौदह सते अंठानवे सात बार में ले लेंगे इसको, सात बार में ये चला जाएगा भाग, तो चौदह सते अंठानवे। इस तरह से सात सब जगह पे उतार लीजिए। अब इसको सात से इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिखते जाइए, सात सते उनचास, उनचास का नौ हासिल चार, सात चौको अट्ठाईस और चार बत्तीस, बत्तीस का दो हासिल तीन, सात इकन्ने सात और तीन दस, तो ये हो गया दस। अब देखें ये भी कट जाएगा, ये भी कट गया, सारा का सारा कट गया, तो यानी कि पाँच नौ पाँच नौ दो नौ का square root कितना आ गया, यानी कि वर्गमूल कितना आ गया आपका, तो ये आ गया सतहत्तर। समझ में आया? देखिए इसमें अगर मैं देखेंगे तो पेयरिंग राइट हैंड साइड से बनाइए, तो देखिए इधर से दो का पेयर बना, फिर इधर से दो का पेयर बना, एक ठो बच गया। तो अब थोड़ा सा नया क्वेश्चन आ गया। अब इसमें देखेंगे तीन बचा है, ये तीन बचा है ना, तो ऐसा टेबल पढ़िए कि उस टेबल को उतनी ही बार पढ़िए जिससे कि ये तीन आए या तीन से कम आए। तो जैसे एक एक अन्य एक, दो दूनी चार, चार ज्यादा हो जा रहा है तो एक एक अन्य एक, जो टेबल लेंगे बार बार कह रहे हैं उसको उतनी ही बार पढ़ना है। एक का लेंगे तो एक बार, दो का लेंगे दो बार, तीन का लेंगे तीन बार, तो एक एक अन्य एक। ध्यान से समझिएगा। अब देखिए एक एक अन्य एक आ गया, यहाँ पे लिख लीजिए। पेयरिंग बनाने के बाद ही ऐसा काम करना है। अगर एक अन्य एक, तीन में से एक गया, दो आ जाएगा। आगे वाला दोनों नंबर हम उतार लेंगे, छ चार, हाँ इसको जोड़ करके हम यहाँ पे लिख लेंगे। अब क्या करेंगे हम, तो यहाँ पे एक अंक यहाँ पे छोड़ेंगे, तो यहाँ पे भी एक अंक छोड़ेंगे। दो का टेबल पढ़िए कि 26 कट जाए, तो दो का टेबल पढ़ेंगे 26 कितनी बार में कटेगा, तो नौ से अधिक बार में कटेगा। दो तेरह हम छब्बीस होता है, तो जब भी नौ से अधिक टेबल पढ़ने पे आए तो हम अधिक वाला नहीं लेते हैं, नौ ही तक लेंगे। तो नौ तक ले लेंगे इसको, तो नौ तक जब लेंगे ना तो यहाँ पे हम लिख लेंगे नौ, तो यहाँ पे नौ लिखेंगे, यहाँ पे भी हम नौ लिख लेंगे और यहाँ पे भी हम नौ लिख लेंगे। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ध्यान रखिए एक चीज़ याद रखिएगा कि नौ से मल्टीप्लाई करने पर अगर मैं इससे ज़्यादा आ रहा है तो फिर आठ लिखना पड़ेगा यहाँ पे। तो हम पहले नौ से मल्टीप्लाई करके देख ले रहे हैं कि यहाँ पे इससे ज़्यादा तो नहीं आ रहा है ना। नौ नवा इक्यासी, आठ और नौ दूनी अट्ठारह और आठ छब्बीस, देखिए कम ही आया, थोड़ा सा तीन नंबर कम आ रहा है, तो यही यही रहेगा। नौ से ही हमको डिवाइड मल्टीप्लाई करना है। चार में से एक गया तीन, ये तो कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, आगे का ये दोनों नंबर हम उतार लेंगे, आठ एक, नौ और नौ कितना होता है अट्ठारह, यहाँ पे एक अंक छोड़ा रहेंगे और ये दो एक तीन। अब देखिए ध्यान से, यहाँ पे एक नंबर छुपा लेंगे, यहाँ पे भी एक कोई नंबर होगा, इसको छुपाने के बाद अड़तीस बचेगा, इसको यहाँ पे कोई नंबर होगा उसको छोड़ करके यहाँ पे अड़तीस, अड़तीस का टेबल पढ़िए कि अड़तीस आ जाए, तो जानते हैं अड़तीस इक्यानवे अड़तीस, यानी कि एक बार में, तो यहाँ पे लिखिए एक और यहाँ पे लिखिए एक और इसको भाग दे दीजिए।
तो अड़तीस से भाग देंगे कितनी बार में जाएगा ये, सॉरी एक से, तो एक इकन्ने एक मल्टीप्लाई करेंगे और एक अट्ठे आठ और एक तिहाई तीन, तो ये पूरा का पूरा कट गया आपका। तो यानी कि तीन हजार छत्तीस हजार चार सौ इक्यासी का vargmul कितना होगा, छत्तीस हजार चार सौ इक्यासी का vargmul जो होगा वो आपका कितना आ गया, तो एक सौ इक्यानवे आ गया। बच्चों आपको vargmul निकालना समझ में आया कि नहीं, यानी कि छोटे-छोटे अंकों का इस तरह से vargmul दिया रहेगा तो आप किस तरह से निकालेंगे bhag vidhi से, तो इस तरह से आपको bhag vidhi se vargmul निकालना है। एक क्वेश्चन है उसको उसका vargmul निकाल करके बताइएगा कि आंसर क्या होगा। है आप जीरो छः जीरो आठ चार, इसका vargmul निकाल करके आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। video पसंद आया दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में दोस्तों नए प्रश्नों के साथ। Thank you, best of luck.